गोपल भाण थोड़ा खटा थोड़ा भीठा सची बातें कहानी में लिप्टा खुशियों की लौगत लेकर हसी का तफा बोलेगा गोपल भाण आएगा गोपल भाण देखिये गोपल भाण ये है गोपल भाण एसा चरित्रा बड़ा ही पिछी इत्रा ढूमक ढूमक कर करे देखो नित्रा एसा चरित्रा कानों से सुनो जरा छुच्छा सुचो जरा आखो से देखो जरा बोलेगा गोपल भाण आएगा गोपल भाण देखिये गोपल भाण ये है गोपल भाण बोलेगा गोपल भाण आएगा गोपल भाण देखिये गोपल भाण ये है गोपल भाण प्रेडाम महाराच आप हम लोगों को बुलाए थे हाँ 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 आओ बैठो बैठो सभी उस आसन पर बैठो हाँ हाँ है ठीक है बैठ रहा हूं महाराच बवरची जी महाराच इन सब को खीर लाकर दे दो जो आगा महाराच बहुत बढ़िया बहुत स्वादिश्ट है इतना स्वादिश्ट खीर हम लोग कभी नहीं खाए थे महाराच हाँ सच में महाराच महाराज अगर ऐसे ही खीर हम लोगों को रोज खिलातें रोज नहीं जिस दिन हमारी इच्छा होगी उस दिन खिलाऊंगा सच में उस दिन का खीर इतना स्वाधिश्ट था ना आज मुझे फिर खीर खाने का मन कर रहा है लेकिन महाराज जब तक नहीं बुलाएंगे हम लोग कैसे जाएंगे मेरे दिमाग में एक बाहत आई है सुनो तुम क्या सुन्दर खीर है महाराज इस खीर को खाकर पूरा अतर जाएंगे वहें खीर महाराज नहीं मैं खांगा बाबरे भूथ वाह इस बवर्ची के हाथ का खाना तो बहुत ही स्वादिश्ट होता है पेड भर जाता है पर मन नहीं भरता कहा हो बवर्ची खीर लाओ महाराज खीर तो नहीं है भूथ खा लिया भूत खीर खा लिया वो कैसे ऐसा एक दिन नहीं छे दिन लगतार हुआ चिंता ना करे महाराज मैं खीर चोर को पकड़ लूँगा बश पतीले में चुना डाल दिया हो अब तुम इसके उपर से खीर डाल दो बवर्ची ठीक है गोपाल बाबू अब मैं महाराज को लेकर कहीं छिप जाता हूँ आँ बहुत अच्छी खुशू आ रही है क्या रहे खीर लाइक लागा आँ जरूर ये लो ये गोपाल ये तो अपना हबू गबू है पर हाथ में पुतला क्यों लिये है वो यहाँ पर क्या कर रहा है आवाज नहीं चुप चाप देखते रहे है महाराज ओ बाप रे बाप मर गया रे बचाओ पेट जल रहा है बचाओ मुझे ओ माराज महाराज जोर पकड़ा गया है अब चलिए महाराज छोड़ दिजिए दया कीजिए अब ऐसी गलती कभी नहीं होगी हाथ जोड़ता हूं नाक पकड़ता हूं कान पकड़ता हूं अब ऐसी गलती कभी नहीं होगी ठीक है ठीक है जाओ तुम दोनों को छोड़ दिया गोबाल तुम सचमुष तारीब के काविल हो सब ये चुने की कृपा है